नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं जन्माष्टमी कब और क्यों मनाई जाती है। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। जन्माष्टमी कब और क्यों मनाई जाती है? भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव का दिन बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। जन्माष्टमी पर भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है, जो रक्षाबंधन के बाद भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। श्री कृष्ण देवकी और वासुदेव के आठवें पुत्र थे। मथुरा नगरी का राजा कंस था, जो कि बहुत अत्याचारी था। उसके अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे थे। एक समय आकाशवाणी हुई कि उसकी बहन देवकी की आठवां पुत्र उसका वध करेगा। यह सुनकर कंस ने अपनी बहन देवकी को उसके पति वासुदेव सहित काल कोठारी में डाल दिया। कंस ने देवकी के कृष्ण से पहले के सात बच्चों को मार डाला। जब देवकी ने श्री कृष्ण को जन्म दिया तब भगवान विष्णु ने वासुदेव को आदेश दिया कि वे कृष्ण श्री कृष्ण को गोकुल में यशोदा माता और नंद बाबा के पास पहुंचाएं, जहां वह अपने मामा कंस से सुरक्षित रह सकेगा। श्री कृष्ण का पालन पोषण यशोदा माता और नंद बाबा की देखरेख में हुआ। बस उनके जन्म की खुशी में तभी से प्रतिवर्ष जन्माष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। तैयारियां। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन मंदिरों को खास तौर पर सजाया जाता है। जन्माष्टमी पर पूरे दिन व्रत का विधान है। जन्माष्टमी पर सभी बारह बजे तक व्रत रखते हैं। इस दिन मंदिरों में झांकियाँ सजाई जाती है और भगवान श्री कृष्ण को झूला झुलाया जाता है और रसलीला का आयोजन होता है। दही हांडी मटकी फोड़ प्रतियोगिता। जन्माष्टमी के दिन देश में अनेक जगह दही हांडी प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। दही हांडी हांडी प्रतियोगिता में सभी जगह के बाल गोविंद भाग लेते हैं। छाछ, दही आदि से भरी एक मटकी रस्सी की सहायता से आसमान में लटका दी जाती है और बाल गोविंदाओं द्वारा मटकी फोड़ने का प्रयास किया जाता है। दही हांडी प्रतियोगिता में विजेता टीम को उचित इनाम दिए जाते हैं। जो विजेता टीम मटकी फोड़ने में सफल हो जाती है वह इनाम का हकदार होती है। जन्माष्टमी के दिन व्रत रखने का विधान है। अपनी सामर्थ्य के अनुसार फलाहार करना चाहिए। कोई भी भगवान हमें भूखा रहने के लिए नहीं कहता, इसलिए अपनी श्रद्धा अनुसार व्रत करें। पूरे दिन व्रत में कुछ भी न खाने से आपके स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता पड़ सकता है, इसलिए हमें श्री कृष्ण के संदेशों को अपने भोजन में अपनाना चाहिए।
तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको हम बताएं हैं जन्माष्टमी कब है और क्यों मनाई जाती है। यदि जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।